Welcome to INEXT exam. आज है 11 दिसंबर 2022 और 11 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 10 दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अत्याचारों ने मानव अधिकारों को एक अंतर्राष्ट्रीय प्राथमिकता बना दिया था, जिसके बाद international human rights day United Nation महासभा द्वारा मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाने की याद में मनाया जाता है। तो अब हर साल 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 दिसंबर को क्या मनाया गया था? विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ का स्थापना दिवस। इस बार बीएसएफ का अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया है। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस और गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया। 6 दिसंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 66वीं पुण्यतिथि मनाई गई। 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया गया। 8 दिसंबर को सार्क चार्टर दिवस मनाया गया और 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया गया। तो दिसंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बी ट्वेंटी इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन को बी ट्वेंटी इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अच्छा, बी ट्वेंटी इंडिया ये क्या है? यह संगठन सी आई आई ने बनाया है। आपको पता है इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता अपना देश भारत करेगा और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान एन चंद्रशेखरन बिजनेस एजेंडा की अगुवाई करेंगे। अच्छा, अभी टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत चुनी गई। नाबार्ड के नए अध्यक्ष साजी केबी को नियुक्त किया गया। भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के नए सीएमडी केबी सुरेश कुमार बने हैं। राष्ट्रीय जैव विविधता आयोग का अध्यक्ष सी अचलेंद्र रेड्डी को नियुक्त किया गया। प्रीति सूदन को संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया। लक्ष्मी वेंकटेश को आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सेबी ने सुंदरमठ राममूर्ति को बीएसई का नया एमडी एंड सीईओ घोषित किया है। अरुण गोयल को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का चुनाव आयुक्त बनाया गया। आईओए की एथलीट कमीशन का अध्यक्ष मैरी कॉम को चुना गया और गुजरात क्रिकेट संघ का नया अध्यक्ष धनराज परिमल नाथवानी को चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दूसरी बार ऑस्ट्रेलिया का प्रतिष्ठित डॉन अवार्ड जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया का प्रेस्टिजियस अवार्ड है डॉन अवार्ड, इसे दूसरी बार एशले बार्टी ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह है ऑस्ट्रेलिया की टेनिस प्लेयर एशले बार्टी, इन्होंने दूसरी बार ऑस्ट्रेलिया का प्रेस्टिजियस अवार्ड डॉन अवार्ड जीता है। अच्छा, इस बार इन्होंने 2022 में जीता, इससे पहले कब जीता था? इससे पहले इन्होंने 2019 में जीता था। अच्छा, बेना नायर को ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री का पुरस्कार मिला है। ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैरियर रीफ को विश्व धरोहर की सूची में सूचीबद्ध किया गया है। ऑस्ट्रेलिया की संसद ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पारित किया है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व बॉक्सिंग विश्व चैंपियन जॉनी फैमचॉम का निधन हुआ है और ऑस्ट्रेलिया में होने वाले पिच ब्लैक अभ्यास में अपना देश भारत भी शामिल हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मनमोहन देवदास का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो मनमोहन देवदास ये एक लेखक थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अशोका लीलैंड ने किसे नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? तो सीनू अग्रवाल को। अशोका लीलैंड ने अपना नया एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अशोका लीलैंड ये हिंदुजा ग्रुप की कंपनी है और इसने अभी अपना MD and CEO Seenu Agarwal को अपॉइंट किया। ये है सीनू अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के खिलाड़ी एडन हजार्ड ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है?
तो एडन हजार्ड, ये बेल्जियम के फुटबॉलर हैं और अभी इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं एडन हजार्ड। अब ये बेल्जियम के हैं तो ये है मैप में बेल्जियम। बेल्जियम की कैपिटल क्या है? ब्रुसेल्स। बेल्जियम की करेंसी क्या है? यूरो। और बेल्जियम के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? अलेक्जेंडर डी क्रू। कौन है? Alexander De Croo. Next question है, हाल ही में किस राज्य के पहाड़ों में ब्रेन बेबलर की नई प्रजाति खोजी गई? तो ब्रेम बेबलर ये एक क्या है? चिड़िया है, बर्ड है, और इसकी एक नई प्रजाति अरुणाचल प्रदेश के पहाड़ों में खोजी गई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी प्रधानमंत्री मोदी ने डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में किया। अरुणाचल प्रदेश ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की। अरुणाचल प्रदेश में वालोंग मेले का आयोजन किया गया। पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा और अरुणाचल प्रदेश में कुंड लोहित नदी पर भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक किसने बनाया है? तो अभी भारतीय ओपनर ईशान किशन ने वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं ईशान किशन। इन्होंने अभी बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे वनडे में मात्र 126 गेंदों में दोहरा शतक लगाया। तो अब ये वनडे क्रिकेट में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। अच्छा, क्रिकेट की बात है तो अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 4000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी विराट कोहली बने। एक कैलेंडर वर्ष में 1000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी सूर्य कुमार यादव बने हैं। मुंबई ने हिमाचल प्रदेश को हराकर पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है और ICC T twenty world cup इतिहास में हैट्रिक लेने वाले खिलाड़ी विराट कोहली बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने रूफ टॉप सोलर योजना को कब तक बढ़ा दिया है? तो अभी केंद्र सरकार ने रूफ टॉप सोलर योजना को 31 मार्च 2026 तक बढ़ा दिया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, बढ़ा तो दिया, लेकिन ये क्या है रूफ टॉप सोलर योजना, ये भी तो पता होना चाहिए। रूफ टॉप सोलर योजना में क्या है, घरों की छत पर अगर कोई व्यक्ति सोलर पैनल लगाता है तो उसको गवर्नमेंट सब्सिडी देती है। यह है रूफ टॉप सोलर योजना। इसको 31 मार्च 2026 तक केंद्र सरकार ने बढ़ा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान ने 2035 तक नेक्स्ट जनरेशन फाइटर जेट विकसित करने के लिए यूके और किस देश के साथ समझौता किया है? तो next generation fighter jet develop करने के लिए जापान ने यूके और इटली के साथ समझौता किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इटली तो ये है मैप में इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम। इटली की करेंसी क्या है? यूरो। और इटली के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्वच्छता कर्मचारियों के लिए कल्याण को बढ़ावा देने के लिए योजना लॉन्च की है? तो अभी तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने स्वच्छता कर्मचारियों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए योजना लॉन्च की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु में कार्तिगई दीपम रथ उत्सव आयोजित किया गया। तमिलनाडु के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया। तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरेंस अभ्यारण्य अधिसूचित किया है और पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। तमिलनाडु में आद्यपुरम त्योहार मनाया जाता है। पूरे देश में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था और तमिलनाडु ने तमिल थाई वस्तु को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अमेरिका का presidential life time achievement award मिला है? तो भारतीय मूल के हैं कृष्णा बबिलाला, इनको अमेरिका का presidential life time achievement award मिला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है इंडो अमेरिकन और ह्यूस्टन निवासी कृष्णा बबिलाला, इनको अमेरिका का presidential life time achievement award मिला। अच्छा, अबनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला। गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया। अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला है। फ्रांसीसी सरकार के द्वारा अरुणा साईराम को सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया और प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार ए सेतु माधवन को एजुथाचम पुरस्कार के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड का समर्थन करने वाला भारत का पहला पेमेंट गेटवे कौन सा बना है? तो पता है आपको, यूपीआई पर अभी तक सिर्फ डेबिट कार्ड का समर्थन होता था, लेकिन यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड का समर्थन करने वाला भारत का पहला पेमेंट गेटवे रेजर पे बना है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, रेजर पे इसकी स्थापना कब हुई थी? 2013 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? हर्षिल माथुर। कौन है? हर्षिल माथुर। अच्छा, इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? शशांक कुमार। कौन है? शशांक कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे बड़े बिजनेस जेट टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी केरल के कोचीन में भारत के सबसे बड़े बिजनेस जेट टर्मिनल का उद्घाटन हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। केरल सरकार ने मल्लिका साराभाई को केरल कला मंडल का कुलपति नियुक्त किया है। केरल ने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड जीता है। केरल सरकार स्टार्टअप्स को तकनीकी लाइसेंस लागत की प्रतिपूर्ति करेगी। पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत वाला राज्य केरल बन गया है। केरल ने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता है और केरल सरकार ने एक लाख छात्रों को फुटबॉल प्रशिक्षण देने का निर्णय लिया है। केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मट्टेकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य भी केरल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फेडरल रिजर्व की प्रथम उपाध्यक्ष कौन बनी है? तो सुस्मिता शुक्ला फेडरल रिजर्व की प्रथम उपाध्यक्ष बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है सुस्मिता शुक्ला और यही अब फेडरल रिजर्व की प्रथम उपाध्यक्ष बनी है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में दीना बोलुआर्टे किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है दीना बोलुआर्टे। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आर्टन कैपिटल द्वारा जारी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो आर्टन कैपिटल ने अभी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट्स की लिस्ट जारी की है, इसमें कौन टॉप पर रहा है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.